खबर राजनात गाउं से है जहां मौसम का तापमान 40 डिग्री पर इस्थित हो गया है बिशन कर्मी की वज़े से आम आदमी के अलावा जंगली जनबरों को भी प्यास बुझाने के लिए भड़कना पड़ रहा है यह तस्वीर डोंगरगर से 15 किलोमेटर दूर इस्थित्पनिया जोब के जंगल की है यहां पर चीतल और मोर के जुंड बिचरन करते नजर आ रहे हैं यह तस्वीर सुखद होने के साथ ही चिंता जनब भी है क्योंकि जंगल में जल स्रोथ सुख गए हैं और वन जीव पानी की तलास में नदी नालों तक पहुँच रहे हैं नाले में भी पानी नहीं है चौसिंगा भी देखे गए हैं इस छेत में विसेश प्रजात के चौसिंगा भी देखी गए हैं और इनका संडक्षन बहुत जरूरी है जंगल के आसपास मोर भी देखे गया है इनके संडक्षन के लिए जंगल में जल स्रोत की विवस्था बहुत जरूरी है नियुन्तम तापमान 28 डिग्री के पार जिले के लोगों को भीज़न गर्मी से राहत नहीं मिल रही है दो द्रोडिका के सक्री होने से मौसम बिभाग ने कुछ राहत की उमीद जताई थी लेकिन जिले के मौसम पर इसका कोई असर नहीं पड़ा अधिक्तम तापमान 40 डिग्री दर्ज किया गे बीते तीन दिनों से तापमान इसी इस्तर पर इस्तिर है वहीं नियुंतम तापमान भी 28 डिग्री के पार है इससे दिन के साथ रात में भी गर्मी ने हलाकान रखा है इधर मौसम बिभाग ने तापमान में ब्रिदी का टेंड फिर सुरू होने का संकेत दिया है इस बार बारिज भी जल्द आने की उम्मीद जताई है इन दिनों गर्मी के साथ उमस ने भी परिसान कर दिया है